तो चलिए सीधे स्क्रीन पे चलते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप अपने Google Analytics में लॉगिन कर लीजिए। अगर आपका पहले से कोई अकाउंट नहीं है Google Analytics पे तो आप सिंपल Google Analytics सर्च करेंगे गूगल पे और उसमें अपनी गूगल की जीमेल आईडी का यूज़ करके उसमें लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे नीचे एडमिन की बटन दिखेगी, इस एडमिन की बटन को आप दबाएंगे तो आपको इस तरीके से कुछ दिखेगा। आपको यहाँ प्रॉपर्टी के आगे क्रिएट प्रॉपर्टी की बटन दिखेगी, हम इस क्रिएट प्रॉपर्टी की बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे दोस्तों आप अपना बिजनेस नेम या तो वेबसाइट नेम डाल सकते हैं। मैं फिलहाल यहाँ पे डेमो जी ए फोर डाल दे रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ रिपोर्टिंग टाइम चेंज करना पड़ेगा, तो इसको मैंने चेंज करके इंडिया कर दिया। इसके बाद आपको करेंसी चेंज करना भी बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे आप आई एन आर सेलेक्ट कर लें, यहाँ इंडियन रुपी करके लिखा हुआ आएगा। उसके बाद आप यहाँ नेक्स्ट की बटन दबाएंगे। यहाँ पे दोस्तों आप अपने बिजनेस के हिसाब से इन डिटेल्स को भर सकते हैं, जैसे कि आपकी इंडस्ट्री किस कैटेगरी में आती है। उसके बाद आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपकी कंपनी में कितने एम्प्लॉयज़ हैं और क्या-क्या डेटा आपको कैलकुलेट करना है या एनालाइज करना है, वो सब चीज़ें आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से। इसके बाद हम क्रिएट के बटन दबाएंगे। अब दोस्तों आपको चूज़ करना है कि आपको किस प्रॉपर्टी के लिए अपना ये जी ए फोर क्रिएट करना है, यानी कि वेबसाइट या एप्लीकेशन या आई ओ एस एप्लीकेशन। तो हम ये वेबसाइट को सिलेक्ट करते हैं। दोस्तों इसमें आपको अपनी वेबसाइट का यू आर एल डालना पड़ेगा और यहाँ पे आपको अपनी वेबसाइट का नाम लिखना पड़ेगा, या तो फिर आप अपने यू आर एल का डोमेन नेम भी लिख सकते हैं। यहाँ पे एनहेंस्ड मेजरमेंट चालू है, इसको चालू ही रहने दो। यहाँ पे क्रिएट स्ट्रीम की बटन दबाएंगे हम। अब दोस्तों इस तरीके से एक नया पेज खुलेगा। यहाँ पे व्यू टैग इंस्ट्रक्शन आ रहा है, यानी कि अगर आप मैनुअली कोड को डाल के अपनी वेबसाइट से कनेक्ट करना चाहते हैं, वेबसाइट में अगर कोडिंग डाल के इसको कनेक्ट करना चाहते हैं तो। यह दूसरा ऑप्शन है दोस्तों कि हम Google Tag Manager का यूज़ करके हमारे Google Analytics 4 को भी अपनी वेबसाइट से कनेक्ट कर सकते हैं, जो कि मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करूँगा कि बेस्ट तरीका है। इससे आपकी वेबसाइट पर ज़्यादा लोड भी नहीं पड़ता है। तो चलिए हम अपने Google Tag Manager पे आ जाते हैं। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं हम Google Tag Manager में आ गए हैं। अगर आपका Google Tag Manager आपकी वेबसाइट से कनेक्टेड नहीं है तो उसके लिए एक मैंने सेपरेट वीडियो बना रखा है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर इसी वीडियो के एंड में आपको एंड कार्ड में भी उसकी लिंक आपको मिल जाएगी, जिसके थ्रू आप अपने Google Tag Manager को अपनी वेबसाइट या Shopify से कनेक्ट कैसे कर सकते हैं उसके बारे में पूरा बताया हुआ है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। Google Tag Manager में आने के बाद आप यहाँ टैग्स की बटन दबाएंगे। टैग्स की बटन दबाने के बाद आपको यहाँ न्यू बटन मिलेगी, इसको हम क्लिक करेंगे। यहाँ अनटाइटल टैग में आप नाम दे देंगे जी ए फोर और यहाँ टैग कॉन्फ़िगरेशन में हम ये पेंसिल की बटन दबाएंगे। यहाँ फिर से जी ए फोर कॉन्फ़िगरेशन को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद दोस्तों ये यहाँ पे पूछ रहा है मेजरमेंट आईडी। अब हम वापस अपने एनालिटिक्स पे आ जाते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं ये मेजरमेंट आईडी, इसके बाजू में कॉपी की बटन बनी हुई है, इसको हम क्लिक करेंगे। ये हमारा मेजरमेंट आईडी कॉपी हो गया। वापस हम अपने टैग मैनेजर में आ जाएंगे। यहाँ पे हम मेजरमेंट आईडी को पेस्ट करेंगे इस तरीके से और इसके बाद दोस्तों हम ट्रिगर सेट करेंगे। ट्रिगर के लिए पेंसिल के बटन दबाएंगे, वापस से यहाँ पे ऑल पेजेस पे जाके टिक करेंगे, इसको ऐड करेंगे और ये जो आपका पूरा सेटअप हो गया, यहाँ पे से सेव की बटन दबा देंगे। यहाँ पे आके दोस्तों फिर आप यहाँ पे सबमिट की बटन दबा देंगे और यहाँ पे पब्लिश कर देंगे, कंटिन्यू।
अब कुछ समय बाद दोस्तों आप यहाँ होम के नीचे रिपोर्ट के बटन दबाएंगे। रिपोर्ट के नीचे की बटन दबाने के बाद आपको यहाँ पे रियल टाइम की एक बटन मिलेगी, आप ये रियल टाइम की बटन दबाएंगे। दोस्तों इस रियल टाइम के बटन में जो भी लोग आपकी वेबसाइट पे आ रहे होंगे उसका रियल टाइम में डेटा आपको यहाँ पे दिखेगा। फिलहाल जो मैंने वेबसाइट यूज़ करी है उस पर ज़्यादा ट्रैफिक नहीं है, इसलिए यहाँ पे आपको जीरो दिख रहा है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप ऑनलाइन सेल्स करते हैं, जिसके लिए अगर आप फेसबुक या गूगल के एड्स चलाते हैं, अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप मेरे साथ कॉल बुक करके फ्री कंसल्टेशन ले सकते हैं। दोस्तों फ्री कंसल्टेशन कॉल बुक करने के लिए आपको नीचे दिए गए नंबर पर मैसेज करना होगा व्हाट्सएप पे, जहां पे आपको लिंक मिलेगी, उस पर आप अपना कॉल बुक कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको कोई भी डाउट या क्वेरी है तो आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं या नीचे कमेंट सेक्शन में भी डाल सकते हैं।